नमस्ते प्यारे बच्चों। Advocate Bapu Saheb Bonde high school के डिजिटल कक्षा में आपका स्वागत है। कक्षा दूसरी के हिंदी विषय में आज हम मेरा परिचय यह पाठ सीखने वाले हैं। मेरा परिचय में हम हमारे बारे में जानकारी देते हैं, जैसे कि हमारा नाम क्या है, हमारी पिताजी का नाम, माताजी का नाम और हमारे घर में कितने सदस्य हैं, यह हम हमारी परिचय में बताते हैं। तो आज हम मेरा परिचय यानी माय सेल्फ कैसे बताना है हिंदी में, यह सीखने वाले हैं। आपको यह पाठ सुनकर आपको भी अपना परिचय देना है और लिखना है। अभी यहाँ पे करण नाम का जो लड़का है उसने अपना परिचय दिया है, तो वो कैसे परिचय दे रहा है यह देखेंगे और आपको भी अपना परिचय वैसे इसी तरह देना है। मेरा नाम करण है। मेरे पिताजी का नाम अशोक है। मेरे माताजी का नाम सरोज है। मेरे घर में पाँच सदस्य हैं। मेरी एक बहन है और एक भाई है। यहाँ पे किसी को बहन है तो किसी को भाई है, ऐसा एक ही हो सकता है। किसी को हो सकता है कि दोनों को बहन भी हो और भाई भी हो, और कोई कोई तो अकेला ही हो सकता है घर में। तो वहाँ पे क्या कहेंगे आप? मैं अकेला ही हूँ। आगे आप बताएंगे मेरा नाम करण है। मेरे पिताजी का नाम अशोक है। मेरी माताजी का नाम सरोज है। मेरे घर में पांच सदस्य हैं। मेरी एक बहन और एक भाई है। और सबसे बड़ी बात, मेरी स्कूल का नाम advocate Bapu Saheb Bonde high school है। आपको यहाँ पे अपनी स्कूल का नाम बताना है। हमारी स्कूल का नाम है advocate Bapu Saheb Bonde high school. तो आपको इस तरह अपना परिचय देना है। जब आप अपना परिचय दोगे तब आपको यह पूरी बातें आपको बतानी है, जैसे कि आपका नाम क्या है, आपके माताजी का नाम, पिताजी का नाम, और आपके घर में कौन-कौन से सदस्य रहते हैं, आपको कितने भाई हैं, कितने बहन हैं, और आपके स्कूल का नाम क्या है। यह आपको पूरा आपका परिचय में ये सब जानकारी आपको देनी है। अब समय है गृह कार्य का, यानी होमवर्क का। होमवर्क में आपको मेरा परिचय, यानी आपको अपने खुद का परिचय आपकी हिंदी कापी, कापी यानी नोटबुक में दो बार लिखना है। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।